Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं Kendriya Vidyalaya का annual exam का question paper. ये क्लास फोर्थ का मैथ्स का question paper है जो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, जिसे आप यूज़ कर सकते हो अपने annual exam की PREPARATION के लिए। जैसे आपको question paper मिलता है तो सबसे पहले आपको अपनी डिटेल फिल करनी होती है, जिसमें आपका नाम, रोल नंबर और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आप फिल करेंगे। ये जो question paper है इसमें रिटन एग्जाम आपका 40 मार्क्स का होने वाला है। अब बेसिकली ये जो question paper 40 मार्क्स का जो रिटन एग्जाम है, इससे पहले आपका 20 मार्क्स का आपका ऑरल टेस्ट हो चुका होगा क्लास के अंदर। इसके अलावा 20 मार्क्स का आपका एमडीपी का असाइनमेंट होगा जो आपने पहले सबमिट किया होगा। इन सबको टोटल करके 80 मार्क्स की पूरी वेटेज होती है annual exam के अंदर। अब वन बाय वन ये जो 40 मार्क्स हैं इसे समझते हैं कि कैसा रिटन एग्जाम आपका होता है। तो सबसे पहले आपकी जो कॉम्पिटेंसी होती है वो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन की होती है। तो फर्स्ट कॉम्पिटेंसी आपकी नॉलेज बेस्ड है की है और जो कि 10 मार्क्स की इसकी वेटेज है। उसके बाद अंडरस्टैंडिंग बेस्ड कॉम्पिटेंसी के क्वेश्चंस आपके लिए होंगे और इसकी भी वेटेज यहाँ पे 10 मार्क्स की है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका 10 मार्क्स का पोर्शन एबिलिटी टू कंप्यूट, और इसके अंदर आप किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ये सारी चीजें आपकी देखी जाती है। इसकी वेटेज भी 10 मार्क्स की है। और लास्ट में 10 मार्क्स का आपका है पीएसए यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी, ठीक है, जिसकी भी वेटेज आपको यहाँ 10 मार्क्स की देखने को मिल रही है। इस तरह से आप टोटल करोगे तो आपको 40 मार्क्स का question paper देखने को मिलेगा। चलिए सबसे पहले नॉलेज बेस्ड जो क्वेश्चन है उनको देखते हैं। तो सबसे पहले आपके लिए वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन है। यहाँ पे 2 क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन के 1 मार्क्स है। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है, फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि diameter of a circle equal to 2 multiply by dash. अब डैश की जगह आप क्या लिख सकते हो, रेडियस लिख सकते हो। आप लोग जानते हो कि रेडियस जो होता है सर्कल का, जैसे ये सर्कल है इसका जो रेडियस है अगर हम इसका डबल कर दें तो किसके इक्वल होता है, डायमीटर के इक्वल होता है। बस इस फार्मूला को हमें यहाँ कंप्लीट करना था, यानी कि 2 से मल्टीप्लाई अगर हम रेडियस को कर देंगे तो ये डायमीटर के इक्वल हो जाएगा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन में आपको एक सर्कल गिवन है, ये डायग्राम गिवन है और इस डायग्राम के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि shaded part of the circle is. तो देखो सबसे पहले आपने यहाँ पे ना टोटल जो पार्ट्स इसे काउंट कर लोगे, जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है, जो 10 पार्ट आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं। तो ये जो 10 पार्ट है इट मीन्स ये होगा नीचे तो 10 आ जाएगा। आप काउंट करेंगे शेडेड पार्ट कौन कौन से हैं, 1 2 3 4 5 6 7, तो 7 पार्ट ऐसे हैं जो कि शेडेड है, तो आप यहाँ पे 7/10 लिख सकते हो। देखो बेसिकली इसके अंदर होता क्या है, नीचे जो होता है आपका जो डिनोमिनेटर बोलते हैं, ऊपर वाले को न्यूमिनेटर बोलते हैं, नीचे वाले को डिनोमिनेटर बोलते हैं। तो यहाँ पे टोटल पार्ट आते हैं नीचे में और ऊपर क्या होता है जो शेडेड पोर्शन होता है उसे काउंट करके आपको लिख देना था। तो यहाँ पे आपका आंसर जो होगा 7/10 हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, कह सकते हो एक तरह से ये जो क्वेश्चन एक है आपका, ये जो कैटेगरी है वो है शॉर्ट आंसर की, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको 2 क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं और दोनों ही क्वेश्चन दो दो नंबर के हैं आपके पास। तो शॉर्ट आंसर का जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, इसमें एक टेबल आपको गिवन है और आपको बोला जा रहा है फिल द टेबल, ठीक है। जैसे यहाँ पे फर्स्ट रो में आपको देखने को मिल रहा है कि हाउ मेनी लेग्स, ठीक है, और सेकंड में क्या है, हाउ मेनी कैट्स, ठीक है। तो जैसे वन कैट है तो वन कैट के फोर लेग है, तो टू कैट होगी तो कितने इसके लेग्स होंगे, तो आप कहोगे सर फोर है तो ये एट हो जाएंगे। क्या किया आपने, तो आपने यहाँ पे फोर को टू से मल्टीप्लाई किया, अपना आंसर निकाल लिया। अब जैसे थ्री है तो थ्री का मतलब यहाँ पे ट्वेल्व हो गया। अब ट्वेल्व को अगर ब्रेक करें तो क्या करेंगे, फोर मल्टीप्लाई बाई थ्री, यानी कि वन कैट के फोर लेग हैं और थ्री कैट्स है, तो हमने यहाँ पे क्या कर लिया, ट्वेल्व निकाल लिया। और सपोज कर लो यहाँ पे, यहाँ पे जैसे आपको एट दे रखा है, एट का मतलब है यहाँ पे नंबर ऑफ कैट जो आपको दे रखा है वो एट दे रखा है, वन कैट जो है उसके फोर लेग है, तो आप एट को और फोर को मल्टीप्लाई करोगे, हाँ, तो आपके पास आंसर क्या आएगा, थर्टी टू आ जाएगा। तो इस तरह से मल्टीप्लाई करके आप अपना ये टेबल कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपका आंसर एट आ गया, एट कैसे आया, फोर को टू से मल्टीप्लाई किया, और यहाँ आपका आंसर थर्टी टू आया, कैसे आया, तो आपने फोर को और एट को मल्टीप्लाई किया और आपका आंसर आ गया। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट है आपका सेकंड क्वेश्चन शॉर्ट आंसर वाले टाइप के अंदर, जिसमें भी आपको बोला जा रहा है फिल इन द ब्लैंक। ये जो ब्लैंक स्पेस है इसे फिल करना है। जैसे यहाँ पे आपको गिवन है 500 ग्राम, देखो 1000 जो ग्राम होता है बच्चों, हाँ, उसे हम कहते हैं कि वो 1 केजी के इक्वल होता है। अगर हम इसका हाफ कर दें, ठीक है, तो ये हाफ केजी हो जाएगा, और इसका हाफ करेंगे यानी कि 1000 को 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा, कहोगे सर ये तो जीरो इधर शिफ्ट कर लो तो आपके पास 500 आ जाएगा। तो आप ये कह सकते हो कि हाफ केजी जो है वो किसके इक्वल हो गया, 500 ग्राम के इक्वल हो गया। तो 500 ग्राम आपको दे रखा था, यहां आपको मेंशन करना है, तो आप हाफ केजी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो सेकंड पार्ट में देखो, इसे आपको ब्रेक करके लिखना है। तो जैसे ब्रेक करोगे तो ये 2000 है, जो two thousand five hundred eighty gram जो है आपके पास, तो थाउजेंड प्लस थाउजेंड यानी कि ये वन थाउजेंड का वन के जी, टू थाउजेंड का टू के जी, तो ये टू के जी हो गया आपके पास। और ग्राम कितने हो गए आपके पास, 580 ग्राम, क्योंकि आप जानते हो कि 1000 जो ग्राम जब कंप्लीट हो जाता है तो इसे हम क्या बोल देते हैं, वन के जी बोल देते हैं। तो 2000 कंप्लीट हो गया तो टू के जी और 580 ग्राम हो गए, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपके पास लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन, जैसे इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, और ये जो क्वेश्चन है आपका 4 मार्क्स का है, वन कंप्लीट क्वेश्चन है, इस पूरे कंप्लीट क्वेश्चन के आपको 4 मार्क्स मिल जाएंगे। यहाँ आपको देखने को मिलेगा 4 स्मॉल स्मॉल पार्ट्स आपको देखने को मिलेगा। चलिए पढ़ते हैं इसे। इसमें आपको बोला जा रहा है फिल इन द ब्लैंक, ठीक है, जो ब्लैंक स्पेस है इसे फिल करना है। और यहाँ क्वेश्चन है आपके लिए observe the given circle and name the following part of the circle, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा है तो मैं इसे थोड़ा सा बड़ा लिख देता हूँ। ये कैपिटल डी है, ये कैपिटल सी है, ये कैपिटल ए है, और यहाँ पे कैपिटल ई है, यहाँ पे कैपिटल बी है, और बिल्कुल सेंटर में ये ओ है, ठीक है। आई अब आपको अच्छे से क्लियर दिख रहा होगा, है ना। तो चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए भाई, जब आपको अच्छे से दिख रहा है तो मुझे पता लग जाएगा।
अब देखो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है ये जो ओडी है, ओ और डी, ये क्या चीज है भाई ओडी, तो आपको बताना है ओडी इज कॉल्ड रेडियस, ठीक है, तो आप यहाँ पे रेडियस लिख सकते हैं। सेकंड आपके पास है सीई, ठीक है, देखते हैं सी ये रहा और ये ई, ठीक है, सीई। अगर हमें इस तरह से इसे बात करूं सीई, तो ये क्या होगा, डायमीटर है हमारे पास है, तो हम यहाँ पे अपने आंसर में लिख सकते हैं डायमीटर। अच्छा, नेक्स्ट पूछा जा रहा है नेम द सेंटर। अब सेंटर क्या है यहाँ पे, ओ है, तो यहाँ पे ओ भी लिख सकते हैं। कुछ बच्चे कहेंगे सर पॉइंट ओ है भाई, तो सर हम क्या इसे पॉइंट ओ लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। किसी बच्चे ने ओ लिख के छोड़ दिया तो भी मार्क्स मिल जाएगा, किसी ने पॉइंट ओ लिखा तो भी मिल जाएंगे मार्क्स, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज आपको नहीं होना है। उसके बाद नेक्स्ट पूछा जा रहा है name one chord. Chord means क्या होता है कि जो आपके पास जो भी ये पॉइंट्स हैं जो सेंटर से पार्ट, पार्ट नहीं होंगे, क्रॉस नहीं होंगे। तो जैसे सी ए पॉइंट है आपके पास, ये क्या कॉर्ड हो गया आपके पास, ठीक है, तो आप अपने आंसर में इसे फिल कर सकते हैं। इस तरह से आपका नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन वाला जो पोर्शन है ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे अंडरस्टैंडिंग बेस्ड वाले क्वेश्चन, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं वेरी शॉर्ट आंसर टाइप वाले क्वेश्चन। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको बोला जा रहा है which circle has the longest radius. अब देखो इससे भी कंपैरिजन करो इसके साथ, तो आपको दिख रहा है कि सर्कल बी का जो रेडियस है वो कंपेयर टू सर्कल ए से बड़ा साइज में दिख रहा है। तो आप अपने आंसर में क्या लिख सकते हो कि यहाँ पे जैसे पूछा गया तो आप बोलोगे सर सर्कल बी जो है इसका रेडियस हमें बड़ा दिख रहा है, तो आप हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट देखो सेकंड क्वेश्चन, इसमें बोला जा रहा है कंटिन्यू द पैटर्न। इस पैटर्न को कंटिन्यू करना है। नाइन हंड्रेड प्लस किया, one hundred nine, hundred plus किया, टू हंड्रेड नाइन, ठीक है। अब नेक्स्ट हंड्रेड प्लस करोगे तो आपके पास क्या हुआ, थ्री हंड्रेड नाइन। इसमें भी हंड्रेड प्लस करोगे तो आपके पास क्या होगा, फोर हंड्रेड नाइन। यानी कि हर नेक्स्ट स्टेप में जाने के लिए हमें हंड्रेड प्लस करना पड़ रहा है। तो हम लोग इस तरह से इसे कैलकुलेट करके आप इसे फिल कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब है आपके लिए शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं और यहाँ पे टू क्वेश्चन आपको देखने मिलेंगे और दोनों ही क्वेश्चन दो दो नंबर के हैं, तो चार नंबर का ये पूरा कंप्लीट पोर्शन होगा, ठीक है। पढ़ते हैं पहले first question, colour that part of the shape which is written below. इसे हमें रीड करना है और उसके बाद उसे कलर कर देना है। थ्री बाई फोर यानी कि टोटल फोर पार्ट है हमारे पास, जिसमें थ्री पार्ट को देखो, ये फर्स्ट पार्ट मैंने बिलो वाला कलर किया, फिर नेक्स्ट ये कर दिया और उसके बाद ये इनको मैंने शेड कर दिया। चाहो तो आप किसी और कलर से भी कर सकते हो भाई, ठीक है। इसे अच्छे से कलर कर देना और आपका ये three by four, three by four part आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट आपको बोला जा रहा है one by four, one by four का मतलब है टोटल फोर पार्ट है, किसी एक पार्ट को कर लो भाई। तो मैंने इस वाले पोर्शन को शेड कर दिया, कलर कर दिया, तो आप भी इसे कलर करके क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। चलिए देखते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू इस कैटेगरी के अंदर, यानी शॉर्ट आंसर टाइप के अंदर। इसमें आपको बोला जा रहा है कंप्लीट द नंबर टावर। इस नंबर टावर को कंप्लीट करना है। देखो टेन एंड ट्वेंटी को प्लस किया तो क्या है हमारे पास थर्टी आ गया, ओके। तो ट्वेंटी एंड थर्टी को प्लस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 50 आ जाएगा। ठीक है, 50 और एट थर्टी को प्लस करेंगे तो हमारे पास 80 आ जाएगा। ठीक है, 70 को और 50 को ऐड करेंगे तो हमारे पास 120 आ जाएगा। 120 और 80 को प्लस करेंगे तो हमारे पास 200 आ गया। यहाँ पे क्या हो रहा है कि हम लोग प्लस करके अगले को लिख रहे हैं। 10 एंड 20 को प्लस किया तो 30 था, इसी तरह हमने 20 एंड 30 को प्लस किया 50 आ गया। ओके, 30 को और 50 को प्लस किया, ठीक है, तो जब आप जानते हो 30 को और 50 को प्लस करोगे तो आपके पास क्या आएगा, 80 आएगा। तो मैंने यहाँ 80 फिल कर दिया। और ये 120 कैसे आया, तो 50 प्लस 70 को प्लस करके 120 हमारे पास रिजल्ट आ गया। ठीक है, इसी तरह से हमने 200 भी कैलकुलेट कर लिया 80 प्लस 120 करके। तो ये जो नंबर टावर था इसे आप कंप्लीट करेंगे तो आपको ये 2 मार्क्स मिल जाएगा। जब आप करेक्टली करेक्ट करेंगे इसमें, यानी कि आंसर रॉन्ग नहीं करेंगे तब मिलेंगे आपको, तो इसका ध्यान रखना है आपको। अच्छा, अब इसके बाद नेक्स्ट है इस कैटेगरी के अंदर लॉन्ग आंसर टाइप का क्वेश्चन। और ये जो क्वेश्चन होता है एक ही क्वेश्चन होता है, 4 मार्क्स का होता है। जैसे इसमें 4 पार्ट्स दिख रहे हैं तो आप ऐसे भी समझ सकते हो हर एक पार्ट के एक एक नंबर हो गए। चलो क्वेश्चन पढ़ते हैं। Renu wants to stitch lace around a square table cloth of side 2 centimetre. देखिए एक स्क्वायर शेप में एक टेबल है और इसकी साइड की लेंथ दे रखा है, यानी कि एस, या फिर हम लोग साइड भी बोल देते हैं और साइड को एस भी बोल देते हैं। और इसकी वैल्यू क्या है हमारे पास 2 सेंटीमीटर है। ओके, ये इंफॉर्मेशन गिवन है हमारे पास। अब क्वेश्चन ये है, जैसे इसका first part, how much of lace is used for one table cloth. One table cloth के अंदर कितना लेस चाहिए, तो इसके हमें क्या निकालना होगा, पेरीमीटर निकालना होगा। तो पेरीमीटर का फार्मूला आप लोग जानते हो कि पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर, क्या जानते हो भाई, जल्दी से कमेंट करके बताओ क्या आंसर आएगा पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फार्मूला। तो आपका होगा सर साइड मल्टीप्लाई बाय 4, और साइड की वैल्यू हमारे पास क्या है, 2 है, तो 2 multiply by 4 that is equal to 8 centimetre. ठीक है, तो आपने इसकी लेंथ कैलकुलेट कर ली कि टेबल की जो लेस की लेंथ कितनी होगी, 8 सेंटीमीटर होगी। ठीक है, अब देखो सेकंड पार्ट देखो, इस वाले पार्ट के अंदर पूछा जा रहा है how much of lace is used in 3 such table cloth. और इसी तरह से 3 टेबल हो, एक टेबल ये रहा, दूसरा टेबल फिर ऐसा, और फिर उसका तीसरा टेबल हो जाए, तो 3 टेबल हो तो इसकी लेंथ कितनी होगी, 1 टेबल की लेंथ कितनी है, तो पहले आप यहां लिखोगे लेंथ ऑफ 3 टेबल क्लॉथ। ठीक है, अच्छा अब लेस लगा रहे हैं तो इसकी बाउंड्री में ही लगेगा, तो पहले का आप निकाल चुके हो, वो क्या है आपके पास है 8 आया, तो 8 को 3 से मल्टीप्लाई कर लो और ये क्या आ गया आपके पास 24 आ गया। ठीक है, तो आप लिख सकते हो 24 सेंटीमीटर। ओके, अब देखते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में आपको बोला जा रहा है if Renu bought 25 metre of lace. ठीक है, अब थोड़ा क्वेश्चन चेंज हो गया, अगर वो 25 मीटर लेस लेकर के रेनू आई है तो क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि how much lace will be left after using a three table cloth. देखिए टोटल लेंथ अब इसके पास कितनी है, टोटल लेंथ इसके पास है 25 मीटर है इसके पास, ठीक है भाई। अब ये जो 25 मीटर है और उसने यूज कितना किया है, यूज उसने किया है 24 सेंटीमीटर यूज किया है बच्चों, ठीक है, ध्यान रहे भाई, सेंटीमीटर में यूज किया है और उसके पास टोटल कितना है, 25 मीटर है। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि 1 मीटर की वैल्यू सेंटीमीटर में कितनी होती है भाई। तो अगर हमें ये पता होगा तब जाकर के हम क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। तो ये होता है 100 सेंटीमीटर के इक्वल। अगर इस इंफॉर्मेशन को आप यूज करेंगे तब जाकर के आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि जैसे यहाँ 25 मीटर है तो हम इसे लिख सकते हैं 25 मल्टीप्लाई बाय 100, यानी कि ये किसके इक्वल हो जाएगा। तो आप कहोगे सर ये 25 मीटर जो है ये 2500 सेंटीमीटर हो जाएगा। और यूज कितना किया हमने, यूज किया है हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ 24 सेंटीमीटर, यानी कि अब हमें रिमेनिंग पार्ट निकालना हो तो हम लोग लिखेंगे रिमेनिंग लेंथ अगर हमें कैलकुलेट करनी है तो हम लोग क्या करेंगे, इस 2500 में से 24 सेंटीमीटर को माइनस करेंगे और जब आप इसे माइनस करोगे तो आपके पास कुछ इस तरह से रिजल्ट आ जाएगा। तो आप कहोगे सर ये हमारे पास आ गया 2476 सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैंने ये क्या किया बच्चों, यहाँ पे मीटर को पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया, 100 से मल्टीप्लाई करके कितना आया 25 सेंटीमीटर। यूज कितना कर चुके हैं हम लोग, 24 कर चुके हैं, बाकी जो रिमेनिंग है उसे माइनस करके हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया। अच्छा, अब इसका फोर्थ पार्ट देखो। फोर्थ पार्ट में आपको बोला जा रहा है if 1 metre lace cost rupees ten Indian rupees, I N R का मतलब है इंडियन रुपीज 10, यानी कि रुपीज 10 अगर ये कॉस्ट है 1 मीटर लेस का, तो आपसे पूछा जा रहा है find the cost of 25 metre lace, ठीक है। तो आप लिखा सकते हो टोटल कॉस्ट लिखोगे यहाँ पे सोल्यूशन में कि टोटल कॉस्ट, ठीक है। अब आपके पास लेंथ कितनी है, 25 मीटर है, तो 25 मीटर को आपने क्या करना है, 10 से मल्टीप्लाई करना है। तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, 250, और 250 क्या है, रुपीज 250। तो आप 250 रुपीज के आगे रुपीज का सिंबल लगा सकते हो, या फिर जैसे क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि आई एन आर यानी कि इंडियन रुपीज 250 भी लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप पूरा क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व करोगे तब जाकर के आपको ये 4 मार्क्स मिल पाएंगे, ठीक है। चलिए अब मूव करते हैं नेक्स्ट कॉम्पिटेंसी यानी कि एबिलिटी टू कंप्यूट में, ठीक है। और ये पोर्शन भी 10 मार्क्स का है, जिसमें सबसे पहले बात करते हैं वेरी शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चन। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है और ये 2 है, ये दोनों ही क्वेश्चन 1 1 मार्क्स के हैं और ये पूरा पोर्शन आपका 2 मार्क्स का हो जाएगा। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है a frog jump 3 step at a time, ठीक है। अभी एक फ्रॉग है जो कि at a time 3 step jump करता है और स्टार्टिंग जो है इसकी 0 से है कि starting from 0 it takes dash jump to reach 27 step. अच्छा, अगर इसे 27 प्लेस पे या 27 प्लेस पे इसके पहुंचना है, स्टेप पे पहुंचना है, तो नंबर ऑफ जंप आपको बताना है। तो आप क्या करेंगे, इसमें 27 को डिवाइड कर लेंगे, 3 से कर लेंगे भाई, ठीक है। तो 3 से डिवाइड करो 27 को, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। आ गया रिजल्ट, तो वो कितना आया, 9 जंप आ गया आपके पास। तो आप यहाँ पे फिल कर दोगे 9 जंप, और ये जो कैलकुलेशन आपने की इसे करके दिखा दोगे तो आपके मार्क्स कभी भी नहीं कटेंगे एग्जाम में, ठीक है। चलो अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। इसके अंदर वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में इसमें आपको बोला जा रहा है the weight of a one papaya is called to the weight of 2 orange, ठीक है। वन पपाया का जो, जो वेट है इसके बारे में बताया जा रहा है कि 2 ऑरेंज का जो वेट है उसके इक्वल है, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे फर्दर इसमें पूछा जा रहा है कि how many oranges are need to balance the 3 papaya. अगर मुझे 3 पपाया के इक्वल निकालना हो कि नंबर ऑफ ऑरेंजेस कितने होंगे, ये कैलकुलेट करने के लिए बोला जा रहा है। और 1 पपाया जो है वो किसके इक्वल है, 2 के इक्वल है, ठीक है। तो 3 पपाया किसके इक्वल हो जाएगा, 3 मल्टीप्लाई बाय 2 होगा, यानी कि 6, ठीक है, 6 ऑरेंजेस हो जाएगा। तो आप लिख सकते हो नंबर ऑफ ऑरेंजेस, ठीक है, is equal to 3 multiply by 2 that is equal to 6, यानी 6 क्या हो गया, 6 ऑरेंज के इक्वल हमारे पास 3 पपाया हो जाएंगे। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए शॉर्ट आंसर टाइप की क्वेश्चन। यहाँ पे 2 क्वेश्चन होंगे। फर्स्ट क्वेश्चन तो आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, एक क्वेश्चन अभी और आएगा। तो जैसे आपके पास ये फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला जा रहा है there are 60 mangoes, half of them are ripe, half, half के बारे में बताया जा रहा है। टोटल हमारे पास कितने मैंगो है, 16 नंबर ऑफ मैंगोज हमारे पास है, जिसमें से हाफ ऐसे हैं राइप है। अच्छा, अब आपसे पूछा जा रहा है कि how many mangoes are ripe, यानी कि आपको 60 का हाफ निकालना है। तो आप लिखा सकते हो यहाँ पे, जैसे मैं ऊपर लिख रहा हूँ भाई थोड़ा सा, तो आप देख सकते हो नंबर ऑफ राइप मैंगो, पहले आप इसे इस तरह से लिख लोगे भाई, और लिखने के बाद 60 का हाफ करोगे भाई। 60 का हाफ का मतलब है 60 को 1 से मल्टीप्लाई और 2 से डिवाइड। 60 को 1 से मल्टीप्लाई करोगे तो 60 ये आ जाएगा भाई। अब 2 से डिवाइड करने की बात है तो मैं यहाँ कर लेता हूँ, 60 अंदर लिखा, 2 बाहर लिखा, 2 3 जा 6 आ गया, सॉल्व। ये जो 0 बचा इसे यहाँ लगा दिया, तो हमारे पास रिजल्ट क्या आया फाइनली, 30 मैंगोज आ गए हमारे पास, यानी कि 30 राइप मैंगोज हमारे पास रिजल्ट आ गया, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को करोगे आपको 2 मार्क्स मिल जाएगा। तो शॉर्ट आंसर का एक क्वेश्चन तो ये रहा, जैसे मैंने कहा था इसमें 2 क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन तो करवा दिया मैंने यहाँ पे। अब सेकंड क्वेश्चन और देख लो भाई, सेकंड क्वेश्चन ये रहा, और इसमें आपको बोला जा रहा है write the secret message in नंबर्स। अब जैसे ए का मतलब वन, बी का मतलब टू, सी का मतलब थ्री है, तो आपसे पूछा जा रहा है मैथ का जो नंबर है इसका नंबर क्या होगा भाई, ये बताओ। तो आप लोग भाई ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है भाई, मैं चाहता हूँ आप इस क्वेश्चन को खुद से करो भाई। अब जैसे एम है, ए बी सी डी जो लेटर्स है, एम कौन से नंबर पे आता है वो नंबर लिखो भाई पहले। और देखो ये बड़ा है भाई एम, तो आप लोग, मैं चाहता हूँ आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि कितने नंबर प्लेस पे एम आता है इंग्लिश अल्फाबेट के अंदर। ए के बारे में तो सब जानते हो सर, फर्स्ट नंबर पे आता है, वन लिख देंगे। टी कितने नंबर पे आता है भाई, टी के बारे में लिखो। टी के बाद एच कितने नंबर पे आता है तो एच के बारे में लिखोगे। और एस कितने नंबर पे आता है तो वो प्लेस आपको लिखनी है। तो आपको ए बी सी डी ऐसे नहीं याद करनी है, ए फर्स्ट प्लेस पे, बी सेकंड प्लेस पे, इस तरह से आप जानते हैं। जेड कौन से प्लेस पे है, ट्वेंटी सिक्स प्लेस पे, वाई के कौन से प्लेस पे, ट्वेंटी फाइव प्लेस। इस क्वेश्चन का आंसर मैं चाहता हूं आप लोग मुझे कमेंट में लिख करके अपने नाम के साथ बताओ। और हाँ, आप लोग ना अपना नाम भी लिखना सीक्रेट मैसेज में। जैसे मेरा नाम कृष्णा है, ठीक है, तो मैं कृष्णा के लिए क्या करूंगा, के का भी एक लेटर होगा, नंबर होगा, आई का भी एक नंबर होगा। तो आप लोग अपना नाम भी लिख के बताओ नंबर सीक्रेट मैसेज में, और मेरे नाम का भी कन्वर्ट करके बताओ सीक्रेट मैसेज में क्या होगा। ये क्वेश्चन आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, ठीक है। तो कमेंट में मैं आपके आंसर का वेट करूंगा। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए लॉन्ग आंसर टाइप का क्वेश्चन, जो कि आपका फोर मार्क्स का होगा, ठीक है। एक ही क्वेश्चन है, चलो इसे पढ़ लेते हैं। इसमें आपको बोला जा रहा है answer the following by observing the drama chart. एक ड्रामा चार्ट का पिक्चर, इसमें इंफॉर्मेशन दे रखा है, जिसमें आपको ये यहाँ पे बोल रखा है नंबर ऑफ चिल्ड्रन, ठीक है, चिल्ड्रन के नंबर्स क्या हैं ये आपको बताया जा रहा है। और इस चार्ट में ट्राइंगल का मतलब ये बोला जा रहा है कि one triangle is equal to three child, ठीक है, थ्री चिल्ड्रन को यहाँ पे वन ट्राइंगल में शो किया जा रहा है, ठीक है। तो जैसे फर्स्ट है यहाँ पे एक्टिंग के लिए, ठीक है, और नेक्स्ट आपके लिए कलेक्टिंग ड्रेसेस, ठीक है, थोड़ा दिख नहीं रहा होगा आपको, मैं रीड करके बता दूं। यहाँ पे इसका मतलब है कलेक्टिंग ड्रेसेस, शॉर्ट में मैंने सीडी लिख दिया है। उसके बाद नेक्स्ट है आपके प्लेइंग म्यूजिक, तो पी एम लिख दूं, पी एम का मतलब है प्लेइंग म्यूजिक, ड्रामा के अंदर जो म्यूजिक प्ले करेंगे उसका नंबर है, ड्रेस जो कलेक्ट करेंगे उसका नंबर है, जो एक्टिंग करेंगे उसका नंबर है। और उसके बाद लास्ट में मेकिंग द सेट, जो सेट को तैयार करेंगे उसका नंबर, तो मेकिंग द सेट को मैं एम एस लिख दूं, मेकिंग द सेट, ठीक है, इस तरह से याद कर लेना आप लोग। और वन ट्राइंगल का मतलब है थ्री, तो यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा नाइन, तो मैंने यहाँ नाइन ऊपर लिख दिया। अब यहाँ पे two triangle two multiply by three करोगे तो ये सिक्स आ जाएगा, यहाँ फोर है तो फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा ट्वेल्व आ जाएगा। और यहाँ पे टू ट्राइंगल है तो it means two multiply by three करेंगे तो हमारे पास सिक्स नंबर आ जाएगा। सबके नंबर हमने कैलकुलेट कर लिया नाइन सिक्स ट्वेल्व एंड सिक्स, ठीक है। अच्छा, अब एक एक करके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसे फर्स्ट पार्ट है how many childrens are acting in the drama, drama में कितने ऐसे बच्चे हैं जो एक्टिंग कर रहे हैं, तो एक्टिंग वाले कितने आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हो, three multiply by three that is equal to nine, ठीक है। अच्छा, अब सेकंड पार्ट देखो, सेकंड पार्ट में कि which are more children making the set और दोज एक्टिंग, तो आपको मेकिंग द सेट मेकिंग द सेट का नंबर पता होना चाहिए और इसके अलावा जो एक्टिंग कर रहे हैं उसका नंबर पता होना चाहिए। तो एक्टिंग वाले कितने हैं? नाइन है भाई, ठीक है, एक्टिंग वाले आपके पास नाइन है। और मेकिंग द सेट वाले कितने हैं? मेकिंग द सेट वाले देखेंगे तो भाई ये कितने हैं? मेकिंग द सेट सिक्स है भाई, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर सिक्स ग्रेटर है कि नाइन ग्रेटर है? तो आप कहोगे सर हमें तो नाइन ग्रेटर दिख रहे हैं, तो आप लिख सकते हो नाइन इज ग्रेटर देन आपके पास क्या है? सिक्स है। इट मीन्स ये हुआ नाइन क्या है हमारे पास, तो आप कहोगे नाइन है एक्टिंग वाले, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? एक्टिंग वाले बच्चे ज्यादा है, मेकिंग द सेट वाले तो थोड़े से कम है। कितने? सिक्स है। एक्टिंग वाले कितने? नाइन है। तो nine is greater than six लिख करके अपना आंसर लिख सकते हो एक्टिंग। उसके बाद थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट में आपको बोला जा रहा है what is being done by the most of the children, सबसे ज्यादा कौन सा किस चीज का नंबर है? तो आप देखोगे ट्वेल्व सबसे ज्यादा आया था, ठीक है। तो आप लिख सकते हो फोर मल्टीप्लाई बाई थ्री जो ट्वेल्व है सबसे ज्यादा किस चीज का ये, तो ये प्लेइंग म्यूजिक का है। तो आप अपने आंसर में लिख सकते हो प्लेइंग म्यूजिक, ठीक है। इस तरह से करोगे तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे भाई, कैलकुलेशन भी दिखा रहे हो और आप जो भी आंसर पूछा जा रहा है वो भी बता रहे हो। और लास्ट में फोर्थ पार्ट है जो इसमें आपको बोला जा रहा है how many childrens are collecting dresses, कि नंबर ऑफ चिल्ड्रन बताना है जो ड्रेस कलेक्ट कर रहे हैं। तो आप कैलकुलेट पहले से कर चुके हो, टू मल्टीप्लाई बाई थ्री, तो ये कितना आया था आपका? सिक्स आया था, ठीक है। तो आपने इसे सॉल्व कर लिया। ये वाली मल्टीप्लिकेशन अगर पहले कर लोगे ना तो इन सारे पार्ट को करना आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। और हाँ, ये रफ में नहीं करना है भाई, वहीं पे ही करना है। तो एक एक करके पहले इसे मल्टीप्लाई कर लेना और एक एक करके जितने भी पार्ट है सबके आंसर कर लो और सही आंसर कर लोगे तो आपको फोर मार्क्स मिल जाएंगे। इसके बाद हम लोग पहुंच जाते हैं अपने लास्ट कॉम्पिटेंसी जो कि है आपके लिए प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी, और इसकी भी वेटेज टेन मार्क्स की है। सबसे पहले बात करते हैं वेरी शॉर्ट आंसर टाइप की क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें आपको बोला जा रहा है which pen of the balance will go down, represent with arrow. ये जो एरो दे रखा है इसमें आपको रिप्रेजेंट करना है। जैसे यहाँ पे आपको बोला जा रहा है फोर फिफ्टी एंड सिक्स हंड्रेड, चलो प्लस कर लेते हैं भाई इसको, तो ये आपके पास वन थाउजेंड फिफ्टी आ जाएगा। ओके, अब इसे प्लस करोगे तो ये ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी आ गया। तो आप ग्रेटर कौन सा दिख रहा है आपको? ज्यादा वाला ये दिख रहा है भाई, तो एरो किधर लगेगा भाई? इधर लग जाएगा एरो। तो इस एरो को आप इधर दिखा दोगे, लेकिन उससे पहले आपने क्या करना है, प्लस भी कर लेना है। प्लस करने से आपके मिस्टेक नहीं होंगे। तो बच्चों डायरेक्ट मत करना भाई, पहले प्लस करना और उसके बाद इसे सॉल्व कर लेना। उसके बाद नेक्स्ट है सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में बोला जा रहा है आंसर द फॉलोइंग, जैसे इसमें आंसर करने के लिए बोला जा रहा है। अब देखो यहाँ पे कुछ ग्रीन जैसा पार्ट दिख रहा है, ये थोड़ा सा ब्लू जैसा पार्ट दिख रहा है, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन रीड नहीं कर पा रहे होगे आप शायद, या फोन्ट थोड़ा छोटा है बेटा, मैं पढ़ के आपको सुना देता हूँ उसमें क्या बोला जा रहा है। तो जो ये ग्रीन वाला पोर्शन है इसमें बोला जा रहा है those who like get wet in the rain, यानी कि जिनको बारिश में भीगना पसंद है वो तो ग्रीन कलर में शेड किया जा रहा है, और जिनको बारिश में भीगना पसंद नहीं है ठीक है, यानी कि यहाँ मेंशन किया गया those who do not like to get wet in the rain, जिनको बारिश में भीगना पसंद नहीं है उसके लिए तो ब्लू कलर यूज किया गया है। और ग्रीन कलर किसके लिए यूज किया है, जिनको भाई भीगने में बहुत मजा आता है बारिश में। तो आप कौन सी कैटेगरी में हो, भीगने वाले में या बिना भीगने वाले में? कमेंट करके जरूर बताना, ये सिलेबस का नहीं है, ये मैंने पूछा है क्वेश्चन। अच्छा, अब क्वेश्चन क्या है उसे पढ़ते हैं। क्वेश्चन ये, how many children like to get wet in the rain. अब यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कितने बच्चे ऐसे हैं जिनको बारिश में भीगना पसंद है। तो देखो ये जो सर्कल है इसे कुछ इस टाइप से बनाया गया है। अगर मैं इसे फोर पार्ट में डिवाइड कर दूं तो ये वाला पोर्शन कौन है, जो शेडेड वाला पोर्शन है, ये कौन सा है, जिनको भी बारिश में भीगना पसंद नहीं है, यानी नॉट वाला है। और ये जो ये जो व्हाइट व्हाइट दिख रहे हैं आपको, ये वाला पोर्शन, ये कौन सा है, जिनको भीगना पसंद है। तो भीगना पसंद वाले तीन हो गए, पोर्ट भैया तीन पार्ट हो गए आपके पास, टोटल पार्ट कितने, फोर हो गए, यानी कि आप ये कह सकते हो थ्री बाई फोर। अब थ्री बाई फोर क्या आंसर है हमारे पास, बिल्कुल है भाई है। ये क्या है, थ्री फोर्थ, तो थ्री फोर्थ हमारे पास ये आंसर आ गया। ठीक है बच्चों, कैसे किया हमने इस डायग्राम को थोड़ा सा अपने हिसाब से बना के ड्रॉ करके फोर पार्ट में डिवाइड कर लिया इसको, और उसके बाद हमने देखा अच्छा ना भीगने वाले बच्चे कितने हैं, वन बाई फोर, और भीगने वाले बच्चे कितने हैं, थ्री बाई फोर। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन, जिसमें जो दोनों क्वेश्चन आपके टू टू मार्क्स के आपके होने वाले हैं, पूरा पोर्शन आपका फोर मार्क्स का है। पहले फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि there are 400 books in a box, each book weight 75 gram. Total book कितने हैं, 400 है, और एक बुक का वेट कितना है, 75 ग्राम। क्वेश्चन आपके लिए find the weight of the all the books, write your answer in KG and gram. KG में भी बताना है आंसर और ग्राम में भी बताना है भाई। तो पहले हम लोग ऐसा करते हैं, टोटल वेट निकाल लेते हैं। ठीक है, तो लिखेंगे टोटल वेट लिखेंगे, और टोटल वेट लिखने के बाद हमने क्या करना है, 400 से मल्टीप्लाई करना है 75 को। ठीक है, तो भाई मैं ऐसा करता हूँ भाई, यहाँ पे पहले क्या करता हूँ, थोड़ा सा क्वेश्चन को इजी बनाने का तरीका ये है कि मैं 75 को पहले 4 से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, थोड़ा शॉर्टकट लगा लेता हूँ भाई। ठीक है, जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास ये क्या आएगा, 300 आ जाएगा। ओके, अब ये जो 20 जिसको मैंने नहीं यूज किया था, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे इसको ये जो टू जीरो जो नहीं लगाया था 400 के साथ, तो अब लगा लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, 300, और ये टू जीरो मिस कर दिया था मैंने, अब यहाँ पे लेकिन लगा देंगे, तो ये कितना आया, ये आपके पास आएगा 30,000 ग्राम आया आपके पास। ठीक है, किसमें निकाला आपने, ग्राम में निकाला पहले। अब जैसे क्वेश्चन में बोला गया था आपको ग्राम में भी बताना है और किलोग्राम में भी बताना है, तो बेटा एक बात और पता होनी चाहिए आपको कि 1000 ग्राम मिल करके ना 1 केजी क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे कितना है, 30,000 ग्राम है। ठीक है, 30,000 ग्राम का मतलब है 30 केजी हो जाएगा। कैसे कैलकुलेट किया, तो अब मैं आपको बता दूं, यहाँ पे हमने क्या किया, 30,000 को डिवाइड कर दिया हम लोगों ने वन थाउजेंड से, zero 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 zero, इनको कट किया, कितना आया, थर्टी के जी आ गया। ग्राम में भी बता दिया आपने पहले और उसके बाद किलोग्राम में बता दिया। ग्राम में कितना आया, थर्टी थाउजेंड ग्राम, और किलोग्राम में कितना आ गया, थर्टी के जी आ गया आपके पास। उसके बाद सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट में आपको बोला जा रहा है कि a hockey field is 91 metre and 40 centimetre long, okay, 55 metre wide, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में आपको ये जो डायमेंशन गिवन है, जैसे मैं एक डायग्राम बना देता हूँ, हॉकी फील्ड रेक्टेंगल शेप में है, 91 metre long and 40 centimetre long है, और वाइड के बारे में बोला जा रहा है 55 मीटर है। अब क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि how long is the boundary of the field, इस फील्ड की बाउंड्री कैलकुलेट करनी है। बेटा देखो कुछ सेंटीमीटर कुछ मीटर में, तो पहले तो हम लोग ऐसा करते हैं सबको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, हमारे लिए इजी हो जाएगा। तो 55 को मैं 100 से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, तो जो कि मेरे पास क्या आएगा, 5500 आ गया। अब देखो जो मीटर में है ये 91 है, इसे मल्टीप्लाई करेंगे 100 से, जो सेंटीमीटर में है उसको करने की जरूरत नहीं, उसको सिर्फ प्लस करेंगे, तो आपके पास क्या आएगा 9100 प्लस 40, अच्छा तो प्लस कर लेंगे भाई, तो ये 9140 सेंटीमीटर, और ये भी किसमें आ गया, सेंटीमीटर में। तो ये तो आपके पास क्या है, ये आपके पास बी है, जैसे रेक्टेंगल के फॉर्मूले में बी मीन्स ब्रेथ वाइड, और ये आपके पास क्या लेंथ यानी कि एल है आपके पास। अब आपसे पूछा गया कि आपको क्या कैलकुलेट करना है, how long is the boundary. Boundary का मतलब है आपको पेरीमीटर कैलकुलेट करने के लिए बोला जा रहा है, तो पेरीमीटर या फिर आप बाउंड्री बोल सकते हो, एक ही बात है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना आपको इनसे। तो इसका फार्मूला क्या होता है, इसका फार्मूला होता है एल प्लस बी, ठीक है, bracket close multiply by two, यानी कि पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे, अ, एल की वैल्यू ये nine one four zero plus, अ, five five zero zero को प्लस कर लेंगे, जो भी आंसर आएगा उसे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। चलो भाई प्लस कर लेते हैं, नाइन वन फोर जीरो और, अ, five five zero zero plus करोगे तो आपके पास जीरो फोर और ये सिक्स हो जाएगा और ये आपके पास फोर्टीन आ गया, ठीक है। तो ये आपके पास रिजल्ट आ गया। अच्छा, यानी 14,640। अब 2 से मल्टीप्लाई और करना है तो हम लोग क्या करेंगे, इसे 2 से मल्टीप्लाई भी कर लेते हैं। 0 को करोगे तो 0 रहेगा, 4 को 2 से करोगे 8 होगा, 6 2 जा आपके पास 12 हो गया यानी 2 हो गया। अब जो 4 2 जा 8 प्लस 1 9 कर दोगे, ठीक है, और ये 2 इंटू 1 करोगे 2 आ जाएगा। तो ये आपके पास क्या आ गया, ये आपके पास आ गया 29, ठीक है, 280 सेंटीमीटर, ठीक है। ये तो आपने किसमें निकाला, सेंटीमीटर में निकाला। अगर चाहते हो कि सर इसे मीटर में निकाल के बताओ तो मीटर में क्या हो जाएगा आपके पास, ये इसे आप 100 से यहाँ पे डिवाइड कर लोगे, तो 100 से डिवाइड कर लोगे तो आपके पास आएगा 292 मीटर एंड 80 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने आंसर को लिख सकते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए लास्ट क्वेश्चन आपके इस question paper के अंदर, वो है लॉन्ग आंसर टाइप का एक ही क्वेश्चन आपके पास, जिसके टू पार्ट बने हुए हैं। और ये जो क्वेश्चन आपका फोर मार्क्स का है, यानी कि टू पार्ट है तो कुछ ऐसा समझ सकते हो, फर्स्ट पार्ट के टू मार्क्स और सेकंड पार्ट के भी आपके टू मार्क्स होंगे। चलिए फर्स्ट पार्ट देखते हैं। इंस्ट्रक्शन आपको गिवन है सॉल्व द फॉलोइंग, ठीक है। तो इसमें बोला जा रहा है कि Bhavya bought seven story book to her class, on that day forty nine student are present, how many childrens will need to share one book. ठीक है, अब देखो भाई टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, 49 है, लेकिन जो भव्या है उसके पास कितने बुक्स हैं, ओनली सेवन बुक है। तो एक बच्चे को भाई हर एक बच्चे को एक एक बुक तो नहीं मिलेगी, तो एक बुक को कई बच्चे मिलके पढ़ेंगे। ठीक है, तो वन बुक कितने बच्चों में शेयर की जाएगी, यानी कि number of child will read one book calculate करने के बोला जा रहा है। तो आप लिखेंगे नंबर ऑफ चाइल्ड या नंबर ऑफ स्टूडेंट, ठीक है, नंबर ऑफ स्टूडेंट ऐसे लिखेंगे, number of student will read one book. ठीक है, ये आपको कैलकुलेट करने के लिए बोला जा रहा है। तो आप 49 को डिवाइड कर लोगे 7 से, ठीक है, तो 7 अंदर 7 बाहर, 49 अंदर, 7 7 जा आपके पास 49 हो गया। तो आपने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया 7, यानी कि एक बुक को ना सात बच्चे मिलके पढ़ेंगे भाई, शेयर करके पढ़ना पड़ेगा, ये तो बात नहीं बनेगी। और उसके बाद सेकंड पार्ट है, इसमें आपको बोला जा रहा है a family of eight people need sixty K G wheat for a month, how much wheat does this family need for half year. देखिए एक मंथ में उसको कितना चाहिए, वन मंथ में कितना चाहिए, तो आपको बोला जा रहा है सिक्सटी के जी वीट चाहिए। ठीक है, वन मंथ का बताया जा रहा है और आपको हाफ ईयर के लिए बोला जा रहा है, यानी कि आपको यहाँ क्वांटिटी निकालनी है, और क्वांटिटी कितने मंथ की निकालनी है, क्वांटिटी फॉर हाफ ईयर। ठीक है, क्वांटिटी कब तक के लिए, हाफ ईयर के लिए। हाफ ईयर का मतलब कितना हुआ बच्चों, सिक्स मंथ हो गया। तो आप लोग क्या करेंगे, सिक्सटी को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, सिक्सटी लिखा और मल्टीप्लाई बाय सिक्स करोगे तो ये जीरो और ये थर्टी सिक्स, यानी कि आप कह सकते हो थ्री हंड्रेड सिक्सटी आपके पास आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये सेकंड पार्ट भी हो जाएगा सॉल्व। और लास्ट में इसे जो इसकी यूनिट है केजी, ये लगाना मत भूलना भाई, नहीं तो इसके भी नंबर कट जाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, कंप्लीट कर सकते हो। आई होप आपको अच्छे से सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी जरूर करना। और चैनल जो कि मेरे नाम से है Mr. Krishna Shah, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके अलावा मेरा जो मेन चैनल है FRIENDS@PREPARATION, इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो बच्चों, ताकि वहां भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं तो उसकी भी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आपके फोर्थ क्लास के ना मैंने सारी वीडियोस बना दी भाई, हर एक सब्जेक्ट की चैप्टर वाइज भी बना दी है, question paper की भी बना दी है, सिलेबस की भी बना दी है। तो उन सारी वीडियो को अच्छे से देखिए और annual exam की अच्छे से प्रिपरेशन करिए। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडी है at the rate Mr. Krishna Shah, जहाँ मैसेज करके आप अपने डाउट मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो thanks for watching, bye bye.